हलो एवरिवन दोस्तों क्या हाल चाल है उमीद करता हूँ आप सभी के हाल चाल बहुत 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 जादा अच्छ होंगे तो दोस्तों आज हम लोग अपनी क्लास में पर्मूटेशन के टॉपिक को क्लोज करने वाले है बिल्कुल सही सुना आपने और आज ये पर् प्रमूटेशन बोला है रेएं मैंने जहीं बोला है रेम नहीं पर्मॉटेशन सहीं पंटेशन के टॉपिक में कम से कोस्तों अरो आके बढ़ना दिया मैंने आपको जो भी टॉपिक कराया है वो इस तरीके से कराया है कि पेपर में कोई भी कोशन आ जाए, कोई भी कैसा भी कोशन आ जाए, आप हर टाइप के कोशन को करने के लिए capable हो, तो सबी बच्चे सबसे पहले मुझे ये बताए कि सबी बच्चों को ओडियो और वीडियो बिल्कुल क्लियर है और जिन जिन नलायक बच्चों ने वीडियो को सबसे पहले लाइक नहीं किया है, पहले वो वीडियो को लाइक करिए, उसके बाद वीडियो को आगे देखना शुरू करिएगा, सबी बच्चों को मेरा प्यार बड़ा गुड मॉर्निंग, खत्री जी, और कौन-कौन है, संशाइन गर्ल, श्रिवाल प्रेंस, प्रिटी कुमारी, सुजल क्रियेशन, विजे शुकला, ओजे, कुनाल जा, शुभी अगरवाल, सभी बच्चे बताएं, सभी को ओडियो वीडियो बिल्कुल क्लियर है, और जितना मैंने आपको पर्मूटेशन में पड़ा दिया, वो सब टिगर हो गया है, नहीं हुआ, जल्दी से बताएं, सभी बच्चे बताएं, कि पर्मूटेशन में मैंने आपको जितना पड़ाया है, उतना आपको सब को सबज में आ गया, और आपने कोशन्स को ट्राई करा होगा, तो कोशन्स आपसे हो पा रहे है या नहीं हो पा रहे है, जल्दी से बताएं, सभी बच्चे, आप लोगों से कोशन्स हो पा रहे हैं, पर्मूटेशन के या नहीं हो पा रहे है, आपको कोई फॉर्मला, कोई शॉर्ट ट्रिक लगाने की जरूवत नहीं पड़ी होगी, मेरे हिसाब से, और अगर अभी भी मुझे प्लीस कमें शेक्शन में लिखके जरूर बताएं, कि आपको इस टॉपिक में दिक्कत आ रही है, जरा सर बेटा जी, ओजे जी, बस ये पर्मूटेशन को अमिनेशन का अधम हो जाए, उसके बाद हम सीधे सीधे सेंट्रल टेंडेंसी की दरफ मूब करेंगे, और उ जल्दी से बताएं, सबी बच्चे मुझे रहे हैं, जल्दी से बताएं, नलाय को किसी ने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है, व्यूवर्स हैं जादा और लाइक है कम, इसका मतलब कौन कौन नलाय की कर रहा है, ध्यान रखना, शराब दे दूँगा सुबह सुबह, विजय शुकला जी करें, सर कोर्स कब तक कम्प्लीट होगा, विजय जी अगर आप सिर्फ कोर्स खदम करना चाते हैं, तो मुझे आप सिर्फ चार दिन का समय दे भाइप, पूरा कोर्स खदम कर दूँगा, सारे फॉर्मले लिखवा दूँगा, अपने आप भी खदम हो ज लगता है बेस बनाने में समय तो लगता है चाहें वो कोई भी सब्जेक्ट हो देखिए मैंने आपको हर जो भी टॉपिक पड़ाया है उसमें maximum possibilities कराई है वो इसी वज़े से कराई है कि जब आप पेपर में question attempt करें तो आपको यह डरना लग या यह question तो कम से का हमें आता ही होगा ठीक है ना हाँ जी रुशी कनोजे जी कह रहे हैं सल लाजवाब सिखाते हैं मैंने CMA foundation इनी से पढ़ाया टैंक यू बेटा जी मुझे पता है कि जितना मैं आपको कराऊंगो उसके बाहरा आपको पेपर में कुछ भी नहीं मिलना चाहिए आप कुछ भी कर लीजिए पूइक से पे कुछ भी मिलना जाए कुछ भी कर लिजिए हां से पहले वीडियो को लाइक किसने किसने नहीं कराया जरा बताई एसे लाइक नहीं करेंग जैसर पहले आप इज़त से बात करिए हमसे तो बेटा जी हमें जसे ही बात कर लेते हैं आपसे आधर्निये मान्निये परम पूजनिये शिरी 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 एक हजार आठ बार मेरे नलायक बच्चो सबसे प आद वीडियो को आगे देखना शुरूյ करिएगा. हाजी चलि, अब बात करते हैं पर्मुटेशन में. तो पर्मुटेशन में हमने लास्ट क्लास के अंदर वर्ड्स वाले कोष्ण करें थे और वर्ड्स वाले कोष्ण में 2-3 टाइप के कोष्ण और बचे हैं बाकी वो words के question खतम हो जाएंगे और साथ में आज हम लोग circular permutation और NPR के factor को खतम करेंगे ताकि ये permutation को topic आपका पूरी तरीके से bind up हो सके permutation अगर आपको सही तरीके से आ गया दोस्तों तो यकीन मानिए इसके बाद आपके लिए probability बहुत ज़्यादा simple हो जाएगा probability का topic आपके लिए बहुत ज़्यादा simple हो जाएगा इसलिए permutation में इतने lectures लगते ही लगते हैं एक बड़ा topic है इसके अंदा possibilities बहुत ज़्यादा बनती हैं इसलिए मैंने आपको maximum सारी possibilities cover कराई हैं यहां तक सभी लोग जवाब दे जितना मैंने पढ़ाया उतना आप सब को सबज में आ गया या नहीं आया जल्दी से जवाब दीजे मुझे सभी बच्चे यहां तक सभी को सब कुछ clear है और अभी भी कुछ नालायक बच्चे ऐसे हैं क्योंकि viewers है ज़्यादा likes है कम तो इसका मतलब कुछ ना कुछ ऐसे बच्चे हैं जो मुझसे नाराज है जो वीडियो को like नहीं करना चाह रहे है تو बाइप प्लीज वीडियो को लाइक कर दिजे जो भी नाराज की है बात में निम्टा लेंगे लेकिन अभी वीडियो को like कर दिजे हाँ जी सर् चलिए तो question चल ला था what details का question चल ला था word details का अब अगर मैं इसमें कहूं आपसे vowels never come together जरा answer बताइए जरा फट फट से vowels never come together जरा जल्दी से answer बताइए vowels never come together जरा जल्दी से answer बताइए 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 सभी बच्चे जरा जल्दी से answer बताइए किसी का answer आया जरा जल्दी से answer बताइए जरा जल्दी से answer बताइए जरा जल्दी से answer बताइए answer किसका आया किसी का कोई answer नहीं आया चलिए मैं इस बता देता हूं आया किसी का आणसर? अभी भी भी नहीं आया आई तो नेवर की बात कर रहा है तो टोटल में से माईनस करेंगे मने सेवन फेक्टोरियल माईनस सेवन फेक्टोरियल माईनस अब वोवस कौन कौन से है? E, A और I इन 3 को एक माल लेंगे, बाकी बच्चे चार, चार और एख ये कतने होंगे, पांच, पांच को arrange करने के तरीके 5 factorial, और वो तीनों आपस में arrange होंगे, into 3 factorial, तो answer आ गया, 7 factorial minus 5 factorial into 3 factorial, 7 factorial minus 5 factorial into 3 factorial, अगर किसी letters की repetition हो रही होती तो वो divide में डालते हैं सबसे last में जैसे अगर मैं आपको कोई दूसरा word दूँ जैसे मैंने word दिया arrangement word दिया arrangement और मैंने कहा two a's never come together two a's never come together two a's never come together दो a's साथ साथ नहीं आने चाहिए ये दो जो a है ये कभी साथ साथ नहीं आने चाहिए अब never के लिए मैंने आपको बताया था कभी भी किसी काम को ना करने की condition निकाल ली हो तो total में से करने की condition को minus कर देते हैं कभी भी किसी काम को ना करने की condition निकाल ली हो तो total में से करने की condition को minus कर देते हैं अब जड़ा टोटल कंडिशन के लिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, मानिए 11 फेक्टोरियल माइनस, 11 फेक्टोरियल माइनस, अब हम दो A को A मान लेंगे, बाकी इधर कितने बचेंगे आपके पास, नो लेटर ये बचेंगे, दो A को इधर कितने बचेंगे आपके पास, नो लेटर ये बचेंगे, नो ये, एक, ये, कितना होगया, दस, नो ये, एक, ये, कितना होगया, दस, दस को अरेंज करने के तरीके कितने होंगे, 10 factorial और ये दोनों आपस में range हो सकते हैं इंटू में 2 factorial लेकिन answer दोस्तों यहां कतम नहीं होगा अब जरह ध्यां से देखिए यहां पे letters की repetition हो रही है जब letters की repetition हो रही है तो जो letter जितनी बार repeat करेगा उसका factorial इतनी बार divide में भी आएगा तो divided by अब divided by a दो बार repeat हो रहा है 2 factorial r दो बार repeat हो रहा है 2 factorial n दो बार repeat हो रहा है 2 factorial e दो बार repeat हो रहा है 2 factorial तो यह इसका answer कराएगा तो repetition वाली बात हमेशा सबसे last में की जाती है repetition वाली बात हमेशा सबसे last में की जाती है बात सबज में आ गए या नहीं है जल्दी से जवाब दीजे यहां तक सभी को clear है जल्दी से जवाब दीजे यहां तक सभी को clear है never वाला case कभी भूलेगे तो नहीं किसी भी काम को ना करने की condition निकालनी हो तो हमेशा total में से करने की condition को minus कर देते हैं. किसी भी काम को ना करने की condition निकालनी हो, तो हमेशा total में से करने की condition को minus कर देते हैं. आएए, अब दूसरे बात करते हैं, details. details की बात करें, अब इसने कहा, vowels occupy on even places. vowels occupy on even places. vowels किस पर आने चाहिए? even place पर आने चाहिए. तो सबसे पहले हमारे पास कितने places available है? साथ. एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, साथ. अब जड़ा ये बताईए, इन साथ places में even place कौन कौन से होंगे? सर, एक तो होगा second, एक होगा fourth, और एक होगा sixth. एक होगा second, एक होगा fourth, एक होगा sixth. इन तीनों places पर कौन आना चाहिए? वावल, वावल कितने है? E है, A है, और I है. तीन वावल है, और तीन places है. तीन वावल है, और तीन places है. तो पहले place के लिए कितनी choices? पहले place के लिए कितनी choices? जड़ा जल्दी से बताईए, इस पहले place के लिए कितनी choices? किसी एक को fix कर देंगे मान लिजे एक को कर दिया तो दूसरे के लिए दो फिर एक अब जो बाकी places खाली बचे इन पे कौन आएगा यह जो बाकी places खाली बचे इन पे कौन आएगा इस पे consonant आएगा कितने consonant बचे चार consonant बचे तो इंटू में कितना आजाएगा इन टू में कितना आजाएगा फूर फेक्टोरियल तो answer क्या हो गया 3x2x1x4 factorial यह बन गया थी फेक्टोरियल इनटू 4 factorial तब भी answer सही है यहां तक सबको समझ में आ गया, जल्दी से जवाब दीजे, यहां तक सभी को clear है, जल्दी से जवाब दीजे, यहां तक सबको clear है, जल्दी से answer दीए, comment section में, आप लोग बिल्कुल keyword में लिखा करिए, जल्दी जल्दी, शुभी अगरवाल जी करिए answer D, फिर दुबारा सबल लेते हैं, शुभी जी ध्यान से देखिएगा, शुभी जी ध्यान से देखिएगा, बैए, details का word था आपका, D, E, T, A, I, L, S, E, A, I, D, T, L, S, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, हाजी जार, वो कह रहा है, वावल्स occupy on even places, second place is the even place, fourth place is the even place, and sixth place is the even place, यही तो हुआ, मने इन तीन places पे कौन आना चाहिए, E, A, I आना चाहिए, अब मुझे यह बताए, प्लेस उठाके वावल पर रखेंगे, या वावल उठाके प रखेंगे, प्लेस उठाके वावल पर रखेंगे, वावल उठाके प्लेस पर रखेंगे, वावल उठाके प्लेस पर रखेंगे, मने तीन वावल है, और तीन choices है, बिल्कु सही बात है, तीन वावल है, तीन places आपके पास, तो three factorial direct कर सकते हैं, अब आपके पास places कितने खाली बचे 1, 2, 3 और 4 चार places खाली बचे चार consonant है तो into में 4 factorial तो answer कितना आ गया 3 factorial into 4 factorial शुभी जी सवज में आ गया शुभी जी सवज में आ गया शुभी जी सवज में आ गया चले अब इसके बाद details फिर दुबारा details फिर दुबारा अब मैं लिख रहा हूँ, ववल्स, ववल्स, ओक्यूपाई ओन ओड प्लिसेश, ववल्स ओक्यूपाई ओन ओड प्लिसेश, अब ज़रा देखी, सबसे पहले तो ववल्स अलग कर लिजे, ई, ए, आई, डी, टी, एल और एस, एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, हाँ जी odd places कौन कौन से है first, third, fifth और seventh first, third, fifth और seventh अब आपके पास vowels कितने है तीन, places कितने है चार, क्या possible है बैई vowels कितने है तीन, places कितने है चार, क्या possible है जड़ा जल्दी से बताईए सबसे पहले ये बताईए, ये possible है बैई तीन आदमी है चार कुर्सी खाली पड़ी है ए----- कितनी चॉइस तो भाई इनके पास एक extra choice है ना, कम थोड़ना है, एक choice extra है ना, कम थोड़ना है, तो ज़रा ये बता, ये E के लिए कितनी choice, 4, A के लिए कितनी choice, 3, I के लिए कितनी choice, 2, E के लिए कितनी choice, 4, फिर किसी E एक किसी प्लेस पर जाके बैठ जाएगा, तो A के लिए कितनी choice, 3, और I एक लिए कितनी चोईस दो यहां तक सभी को क्लियर है जैदीव सेंग और प्रिया कुमारी जी और दिव्या मोदी जी जरा जल्दी से बताईए ये बात क्लियर है जरा जल्दी से बताईए तब मैं आगे बढ़ूँगा आदमी है तीन कुर्सी खाली पड़ी है चार जैसे अगर माल लीजे 5% लेने गए और क्लास में कुर्सी बढ़ी है साथ तो आपके पास 2 एक्स्टर चॉइस है कम तो या लेकिन अगर क्लास लेने गए 5% और कुर्सी बढ़ी है 3 तो आप क्या कहते है सर कहां बैठें माने उस कंडिशन में आपके पास चॉइस कम होती है बात स कि आपके पास मार्म labour micow와 कश्राम में मुष्छा एक फाइन कर तो पर ऑन से मुराँ जेह को उती है। जल्दी से बताईए, अब आपके पास चार प्लेसिस हैं, और आपके पास चार ही कॉंसोनेंट है, तो इंटू में कितना आ जाएगा? इंटू में कितना आ जाएगा? यहां तक सब को समझ में आ गया, जल्दी से जवाब दीजे, यहां तक सब को क्लियर है, मैं फिर पूछ रहा हूँ, यहां तक सब को क्लियर है, वेरी गुड, चलिए, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, फिर दुबारा वर्ड ले ले लेते है डीटेल्स, डीटेल्स की जगाँ वर्ड लेते हैं डॉट्टर, अब वर्ड लेते हैं डॉटर, हाँ जी सर, पहला, वावल्स ऐक्यूपाइ ओन इवन प्लेसे, जल्दी से बताई कितने लेटर से आठ है, एग, दो, तीन, चार, पांच, छै, सात, आठ, इवन प्लेसे कितने होंगे चार ठीक है ना और और प्लेसे भी कितने होंगे चार क्योंकि आठ प्लेसे है अच्छा ववल्स कौन कौन से है A, U, E बाकि D, G, H, T, R हाँ जी इन तीन की बात हो रही है सबसे पहले अब तीन ववल्स है तीन ववल्स है और चार प्लेसे से पॉसिबल है या नही है तीन ववल्स है और चार प्लेसे से पॉसिबल है या नही है ज़रा जल्दी से बताएए जल्दी से तीन ववल्स है और चार प्लेसे से पॉसिबल है या नही है हाँ या ना का जवाब दीजे तीन वावल्स है और चार प्लेसे है पॉसिबल है और नहीं है जल्दी से जवाब दीजे बिल्कुल पॉसिबल है अच्छा तो अब एक के लिए कितनी चोईस चार यू के लिए कितनी चोईस तीन और एक के लिए कितनी चोईस दो A के लिए 4, U के लिए 3, E के लिए 2 अब places कितने खाली बचे एक, दो, तीन, चार और इन में से एक नहीं खाली जो नहीं बचेगा कोई नहीं कोई क्योंकि 4 थे, 3 वो बस थे तो अब आपके पास places कितने रहे गए 5 और consonant भी कितने है 5 तो into में कितना आएगा 5 फेक्टोरियल into में कितना आएगा 5 फेक्टोरियल तो answer हो गया 24 into 5 फेक्टोरियल answer हो गया 24 into 5 फेक्टोरियल बेटा 24 फेक्टोरियल नहीं होगा sunshine girl करके जो है 24 फेक्टोरियल क्यों होगा 24 ही तो होगा 24 into 5 फेक्टोरियल बास सवज में आ गई, चलिए, अच्छा, अब अगर मैं बात करता, details, details, मैं कहता, consonants, consonants, occupy on even places, consonants, occupy on even places, consonants, occupy on even places, तो भाई, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, यह साथ places हो गए, आप जड़ा ध्यान दीजिए, consonant की बात करा तो पहले हाँ, DTLS लिख ले, DTLS, बाके A, E और I, ठीक है न, even places कौन कौन से हुए, second, fourth, और sixth, हाँ जी सर, यह हैं आपके consonant, और यह हैं आपके places, अब चार परसन हैं, तीन कुरसी खाली पड़ी हैं, चार परसन हैं, और तीन कुरसी खाली पड़ी हैं, जरा मुझे बताईए, क्या possible है, क्या possible है, जरा जल्दी से जवाब दीजे, क्या यह possible है, कि चार इंसानों को तीन कुरसी पर बढ़ाल दिया जाए, एक seat कम है, ओजे जी बिल्कुछ सही कह रहे हैं, मने, इसका मतलब सारे के सारे कॉंसोनेंट इवन प्लेसिस पे नहीं आ सकते, तो उसका अंसर क्या आएगा, नौट पॉसिबल, इसका अंसर क्या आएगा, नौट पॉसिबल, यहां तक सबको सबज में आ गया बिटा जी, यहां तक सबको क्लियर है, सबज में आ गया, किसी क कोई doubt हो तो बताईए यह choices तो आपको देख नहीं पड़ेंगी इसका तो कोई चारा है ही नहीं बहुत चार आदमी है तीन कुर्चिया कैसे बैठाल दोगे not possible हो जाएगा यहां तक सभी को clear है जल्दी से बताईए यहां तक सभी को clear है मदू कुमारी जी कह रही है सर वावल्स में problem होता है क्या problem होता वावल्स में क्या a e i o u इसमें क्या problem वाली बात है वावल्स को छोड़के बाकि सभी letters को बना जाता है consonant ठीक है ना यहां तक सभी को clear हो गया very good चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम वर्ड ले लेते हैं वर्ड ले लेते हैं कौन सा ले है कुछ अच्छा सा वर्ड लेते हैं चलिए कोई बात में वर्ड लेते हैं failure जड़ा करके बताईएगा सर जो मैं पूछ रहा हूं पहला vowels on even दोसरा consonants on even जड़ा जल्दी से बताईए वर्ड लेते हैं और दोसरा कौन कौन से होते हैं बिटा IC MAI के वेबसाइट पर जाएए CMA Foundation में कुल लाके चार सब्जेक्ट देखनों को मिलेंगे बाकी सारी डीटेल आपको वहीं देखनों को मिलेगी ये क्लास सिर्फ पढ़ाने के परपस से है इस जानकरी के लिए आप चाहें तो COC की वेबसाइट पर भी आप इंक्वैरी कर सकते हैं वहाँ पर आपको सारी जानकरी मिल जाएगी हाँ जी सर जड़ा जल्दी से बताएए वर्वल्स ऑन इवन अब फेलियर की बात करें साथ प्लेसे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ हाँ जी सर वर्वल्स कौन कौन से है second, fourth, sixth पहले वाले का अंसर बताएए very good कितने समझार वच्चे है not possible दूसरे का अंसर बात करते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, consonant on even, एक, दो, तीन, ये तीन consonant है, तीन प्लेसे है, बिल्कुर सही, three factorial into four factorial, three factorial into four factorial, यहां तक सभी को clear है, यहां तक सभी को clear है, यहां तक सब को सबज में आ गया बिटा जी, किसी का कोई भी doubt हो तो वो पूछ सकता है, यहां तक सभी को clear है, चले, अब इसके बाद, फिर दुबारा word पर लोटाते हैं, details, इसमें आप कहा रहा है, no two vowels come together, no two vowels come together, no two vowels come together, vowels never come together, नहीं कहा रहा है, no two vowels come together, कोई से भी दो वोवल साथ में नहीं आने चाहिए, कोई से भी दो वोवल साथ में नहीं आने चाहिए, यह नहीं कहा रहा है, vowels never come together, देखे अगर यह कहता, vowels never come together, तो हम total में से करने की condition को minus कर देते, मैंने total words minus vowels come together की condition को minus कर देते, लेकिन यह कह रहा है, no two vowels come together, कोई से भी दो वोवल साथ साथ नहीं आने चाहिए, जैसे अगर मैं माल लू, यहाँ पर पहले वोवल कौन कोन से है, ए, ए, आ, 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 बाकि D, T, L और S, अब अगर मैं इनको माल लू, boys, या इनको माल लू, girls, और इनको माल लू, boys, ठीक है न, इनको माल लू, girls, इनको माल लू, boys, अब मैं कह रहा हूँ, कोई सी भी दो लड़किया एक साथ नहीं बैठेंगी, कोई सी भी दो लड़किया एक साथ नहीं बैठेंगी, बातें बहुत करती हैं न, बुरा मत्मा नहीं है, गा, देखिए, मैं सिर्वे कोशन मतलब समझाने के परपस से कह रहा हूँ, दो लड़किया बातें बहुत करती हैं न, तो हम सबसे पहला काम आप क्या करेंगे? सबसे पहले बॉइस को बैठा लेंगे. मने D, T, L और S. ये बैठाल दिया. अब आप गर्स को कहां बैठा हैं, जिससे कोई सी भी दो गर्स साथ साथ ना बैठे. एक तो आप यहां बैठा सकते थे. एक, दो, तीन, चार, और पाँच. हाँ या ना. मनि ये पाँच प्लेसे ऐसे हैं. ये पाँच प्लेसे ऐसे हैं, जिसमें आप गर्स को बैठाएंगे, तो कोई सी भी दो गर्स एक साथ नहीं बैठ पाएंगे. ये पाँच प्लेसे ऐसे हैं, जिसमें आप कहीं भी गल्स को बैठा लेंगी तो कोई सी भी दो गल्स साथ साथ नहीं बैठ पाएंगी कितने लोग मेरी बास से एगरी करते हैं कितने लोग मेरी बास से एगरी करते हैं जरा जल्दी से बताईए जल्दी से बताईए कितने लोग मेरी बास से agree करते हैं कितने लोग मेरी बास से agree करते है जल्दी से बताईए बेटा जी खत्म करना है topic please आप लोग respond करिए जब तक आप respond नहीं करेंगे तब तक मज़ा नहीं आएगा पढ़ने में बेरि गुट, अच्छा अब गल, पहली गल के लिए कितनी चोइस, ए के suffixes, इस नहीं पर मत passes आत olsun दी हो गया लेगा प्रेत देच हो पर है प्रहुत की और लेकिन हो गई पांच, यह तो आप इस वाले को min वह लीजे हैं, यह तो आप इस वाले को एक turnais चार तो काइदे में बनती ही बनती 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 एक चोइस एक्स्टा है या तो इसे वाले को extra माल लिजे या इस वाले को extra माल लिजे बात सब्ज में आई है नहीं है पहले इतनी बात का जवाब दीजे बात यहां तक सभी को clear रह नहीं है जल्दी से जवाब दीजे ठीक अचा अब E के लिए कितनी choice 5 एक लिए कितनी choice 4 और I के लिए कितनी choice? 3. E के लिए कितनी choice? 5. A के लिए कितनी choice? 4. और I के लिए कितनी choice? 3. यहां तक बात के लिए लोगे? अच्छा. अब ये चारों आपस में भी तो arrange हो सकते हैं तो into में कितना आ जाएगा? 4 factorial. into में कितना जाएगा? 4 factorial. तो answer यहां लिखा आई. तो वर्ड तो यह बनेगा ना. E D इसमें कोई space होना चोड़ेगे. T A L S I तो वर्ड जितने थे अभी भी उतने ही हैं. आप ये तो choice लेके चलें इसका use करेंगे या नहीं करेंगे तो आप भी depend करता है. इस आर दा choice बास सवज में आई या नहीं आई? जरा जल्दी से जवाब दीजे. यहां तक सभी को clear है. जरा जल्दी से जवाब दीजे. यहां तक सभी को clear है. नलाय को जरा जल्दी से जवाब दीजे. Sir doubt है D है. D D D D D D बहुत अराम से फिर समझते हैं. बहुत आराम से फिर समझते हैं सबसे पहले मैं जो कह रहा हूँ उस चीज़ को बहुत ध्यान समझिए कह रहा है नो टू वावल्स कम तोगेदर कोई से भी दो वावल्स साथ में नहीं आना चाहिए आपने पूछा सार कॉंसनेंट साथ में आ सकते हैं मैंने यार देखो मैंने जो कहा सिर्फ उससे मतलब रखो कॉंसनेंट साथ में आए या ना आए मुझे इससे कोई लिना देना नहीं है कॉंसनेंट साथ में आए या ना आए मुझे इस बास से कोई लिना देना नहीं है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कॉंसोनेंट को लिखेंगे ठीक है ना तो आपने लिखा D, T, L, S अब आप कहां कहां वावल्स को रख सकते थे एक चोईस तो यह दूसरी यह तीसरी यह चोथी यह पाँच भी यह माने चार कॉंसोनेंट थे तो पाँच चोईस बनेगी माने एक न एक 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 एक्स्ट्रा होगी या तो आप इस वाले को एक्स्ट्रा माल लीजिए आप इस वाले को एक्स्ट्रा माल लीजिए चार तो बनती बनती कायदे में चार तो कुनाल जी बनती ही बनती एक extra हो गई, आगे के लिए बता रहा हूँ, एक extra हो गई, है ना, अगर हम direct चाहते हैं, तो भी हम कहते हैं, चार consonant हैं, तो पाँच choices बनेगी, अब E के लिए कितनी choice हैं, देखिए न, E आप कहां कहां रख सकते थे, E आप यहां रख सकते हैं, पहली choice, दूसरी choice, तीसरी choice, चौती choice और पाँचवी choice, तो E के लिए कितनी choice, पाँच, अब आप E को कहीं रख दीजें, माली जे, E को मैंने यहां रख दिया, मने अब यह वाली choice खदम हो गई, अब यह choice खदम हो गई, अब E के लिए कितनी choice, पहल यहां रख दिया तो यह वाली चोईस भी खत्ब होगा यह आपके बास ठीक है ना अब आई के लिए किती चोईस पहली चोईस दूसरी चोईस और तीसरी चोईस बने तीन चोईस होंगी आई को आपने यहां रख दिया यह यहां रख दिया आई को आपने यहां रख दिया ठी प्लेसेज कोई जादा नहीं हुए यह तो चॉइसेज आप यूज करें या ना करें या आप को पर डिपेंट करता है आप तो ही कह रहे हैं पहले आपने बॉइस को भी ठाल दिया अब दो बॉइस के बीच में गल बैठेगी तो कभी भी कोई दो गल साथ में नहीं बैठ अच्छा यह चारों आपस में भी आ रहे हैं जो सकते तो इंटू में फूर फेक्टोरियल अब जब आप मुझे यह बताई इसका वर्ड क्या बनाएगा कई आप ऐसे तो नहीं लिखोगे कि डी ए टी अब यहां पर स्पेस देके लिखोगे ऐसे तो नहीं यहां पर स्पेस कि इतनी तो चॉइस bị हैं यहां तक कुलियर होगे सबी को जड़ा जल्दी से जवाब शाम सबी को कारियर है कुनार बिटा जी यहां तक क्लियर हो गया कुनार जी वरी गूड आगे बढ़ते हैं अब ऐसे ही मैं अगर कहूं पाँच बॉइस हैं और तीन गल्स हैं पाँच बॉइस हैं और तीन गल्स हैं मैंने कहा no two girls sit together No two girls sit together No two girls की बात कर रहा है तो पांच boys को लिखेंगे हम अब जाना देखिए पांच boys होंगे पांच boys होंगे माने B1, B2, B3, B4, B5 ये पांच boys होगे ठीक है नब पांच boys के बीच में choices कितनी बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे choices बनेंगे बहिए एक extra होगी एक क्या होगी, extra होगी तो तीन गल से, तो पहली गल के लिए कितनी चोईश है दूसरे के लिए पांच, तीसरे के लिए चार और ये पांचों आपस में रेंजोंगे इन्टू में 5 फेक्टोरियल सबज में आगे है सभी को जल्दी से जवाब दीजे यहां तक सभी को क्लियर है जल्दी से जवाब दीजे यहां तक सभी को क्लियर है बिटा जी और जिन जिन नलायक बच्चों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है सबसे पहले नलायक हो वीडियो को लाइक करिए उसके बाद वीडियो को आगे देखना शुरू करिएगा यहां तक सभी को clear है very good आगे बढ़ते हैं sir अब अगर मैं कहता चार boys है चार boys है और साथ girls है मैंने कहा no two girls sit together no two girls sit together अब आप खुद बताइए चार boys को आप पहले बेठा लेंगे B1 B2 B3 और B4 अब आपके पास choices कितनी होंगे एक, दो, तीन, चार और पाच और girls कितनी है साथ क्या possible हो पाएगा क्या possible हो पाएगा ज़रा जल्दी से बताइए क्या possible हो पाएगा not possible तो इसका answer क्या आजाएगा not possible क्या possible हो पाएगा भई, पाच choices है साथ girls साथ पॉसिबल ही नहीं है इसका मतलब कोईसी भी दो girls तो साथ में बैठेंगी, बैठेंगी चाहिए आप कुछ कर लो कोईसी भी दो girls बैठेंगी तो कितनी चोईसी बनेंगी अब पहले बॉइ के लिए कितनी चोईस आठ दूसरे के लिए साथ, छे और पाच और ये साथों अपस्में रेंजोंगे इंटू में, सेवन फेक्टोरियल बात सवज में आई या नहीं आई यहां तक सभी को clear है जरा जल्दी से बताईए जरा जल्दी से बताईए बेटा जी यहां तक सब को सवज में आगे है, बेटा जी किसी का कोई भी doubt हो तो वो पूछ सकता है अच्छा इसके बाद बात करते हैं word को rearrange करने की word को rearrange करने की तो जब कभी भी rearrange की बात हो तो हमेशा total words में से हमेशा total words में से minus one कर दीजे हमेशा total words में से minus one कर दीजे हमेशा total words में से minus 1 कर दीजे यहां तक सभी को clear होगे बेटा जी यहां तक किसी का कोई भी doubt होतों लो पूछ सकते अब आपके words वाले question खथम हो गया अच्छा अप अब हम बात करते हैं circular permutation की अब हम बात करते हैं दोस्तों सर्कुलर पर्मूटेशन की सर्कुलर पर्मूटेशन में क्या होता है सर्कुलर पर्मूटेशन में अच्छा मैं अगर आपसे एक सर्कल बनाने की बात करूँ ध्यान से सुनिये के मेरी बात को बहुत ध्यान से क्या ये सर्कल ठीक है क्या ये सरकल ठीक है जो मैं पूछनों उसका जवाब दीजे क्या ये सरकल ठीक है जरा जल्दी से जवाब दीजे क्या ये सरकल ठीक है क्या ये सरकल ठीक है नलायको जरा जल्दी से जवाब दो नहीं है क्यों नहीं है अगर मैं इसको मीट करा देता है, ऐसे करके, तो आप क्या कहते हैं, ये सरकल ठीक है, ये सरकल ठीक है, ओपन से बात नहीं हो रही है, ओपन की बात नहीं हो रही है, अगर ये इसको मीट ही नहीं करेगा, मालिजी यहां के मीट करता है, तो आप कहते हैं, ये सरकल ठीक नहीं है जैसे आप होता है जब छोटे होते हैं तो मैम कहते हैं चलो बेटा चलो लाइन लगा लो तो सभी बच्चे लाइन लगा लिए अब उसके बाद मैम कहते हैं चलो बेटा प्लेग्राउंड में चल रहे हैं प्लेग्राउंड में जाने के बाद बच्चों से कहा जाता है चलो ब इसके चारों तरफ क्या बनाओ, एक सर्कल बनाओ, मने सर्कल बनाने के लिए किसी एक पॉइंट का फिक्स होना जरूरी है, अदरवाइस सर्कल कभी बन ही नहीं सकता, जैसे आप खुद देखिए, अगर आप सर्कुलर अरेज्मेंट करना चाहते तो आप अपने आपको फिक् समाल लिया और बाकी सब को मूफ करा रहे हैं, मने जब कभी भी आप सर्कल में जाएंगे, जब कभी भी आप सर्कल में जाएंगे, तो सर्कुलर अरेज्मेंट के अंदर किसी एक चीज को क्या करना पड़ेगा, आपको फिक्स करना पड़ेगा, मने अगर आपको N परसन को, अगर आपको N person को circle पे arrange करना है तो arrangement कितने होंगे N minus 1 factorial अगर आपको N person को circle पे arrange करना है तो arrangement कितने होंगे N minus 1 factorial क्योंकि 1 person तो fix है बाकी move कर रहे है यहाँ तक clear हुआ यह नहीं हुआ ज़रा जल्दी से जबाब दीजिए यहां तक सबको सबस्ज में आ गया जैसे अगर मैं कहूँ पांच पर्सन को रो में अर्रेंज करना है तो अर्रेंजमेंट कितने होंगे फाइफ फेक्टोरियल लेकिन अगर पांच पर्सन को सरकल पे अर्रेंज करना है या फिर round table पे arrange करना है round table पे arrange करना है तो waste कितने होंगे 4 factorial तो waste कितने होंगे 4 factorial यहां तक सब को clear हुआ है या नहीं हुआ जरा जल्दी से जवाब दीजे यहां तक सब को clear हुआ है या नहीं हुआ जरा जल्दी से जवाब दीजे दिव्या मोधी जी बाकी सभी लोग जवाब दे यहां तक सभी को clear है दिव्या मोधी जी दिव्या मोधी जी जड़ाज़ल्दी से जवाब दे बाकी सभी लोग जवाब दे very good तो अब अगर मैं जैसे कहूँ आपसे मा लीजे three girls है और फाइब बोईज है अगर मैं सिंपल एरेजमेंट की बात करता तो टोटल एरेजमेंट कितने होते बात करता तो टोटल एरेजमेंट कितने होते हैं रो के अंदर कितने एरेजमेंट होते हैं टोटल के ट्री गल्स है फाइब बोईज है फाइब बोईज है रो में अरेजमे करने की अरेंजमेंट कितने होते हैं जल्दी से अंसर दीजें न लाइक को अगर तो रो में अरेंज करने के कितने आरेंजमेंट होते यह दो एक किसी एक को तो फिक्स करना ही पड़ेगा किसी एक अगर मैं कहूं boys always come together boys always come together तो अब आप क्या करते हैं रो के लिए क्या करते हैं boys को एक बाल लेते हैं एक ये तीन ये कितना होगा है चार four factorial into five factorial four factorial into five factorial ये तो होगा रोक अरेंजमेंट ये तो होगया फ्रोक अरेंजमेंट लेकिन अगर सरकल की बात करते हैं तो आप क्या करते boys को एक माल लेते हैं एक ये तीन ये कितने होगा चार चार परसन को सरकल पर अरेंज करने के तरीके कितने होंगे चार परसन को सरकल पर अरेंज करने के तरीके कितनी होंगे 3 factorial, और ये पाचो आपस मैं range होंगे in two में 5 factorial, माने एक ही बार तो fix किया, किसी ना किसी एक person को तो आपको fix करना ही पड़ेगा, किसी ना किसी एक person को तो आपको fix करना ही पड़ेगा, otherwise circle बन ही नहीं पाएगा, अधरवाई सरकल बनी ही नहीं पाएगा यहां तक सभी को clear है जरा जल्दी से जवाब दीजे जरा जल्दी से जवाब दीजे ऐसे ही अगर मैं कहूं N beats से N beats से अगर necklace बनाने की बाता है N beats से necklace बनाने की बाता है तो necklace कितने बनेंगे N minus 1 factorial divided by 2 N minus 1 factorial divided by 2 N beats से कितने necklace बनाये जा सकते है N minus 1 factorial divided by 2 N beats से कितने necklace बनाये जा सकते है N minus 1 factorial divided by 2 बैइ कैसे जैसे necklace बनाने की बात आती है तो ज़रा ध्यान दीजे हम क्या करते हैं सबसे पहले necklace बनता तो ऐसे ही है ऐसे ही तो होता necklace तो एक को तो हमने fix कर दिया तो n-1 factorial हो गया अच्छा divide by 2 क्यों कि या क्योंकि जो arrangement यहां होगा वो arrangement यहां पर भी तो होगा जो arrangement इस साइड में होगा वो arrangement उस साइड में भी होगा तो इसलिए क्या कर दिया divide by 2 कर दिया तो n-bit से necklace बनानी कि अगर बात करेगा तो कितने necklace बनाए जा सकते हैं n-1 factorial divided by 2 यहां तक सभी को clear हो गया जरा जल्दी से जवाब दिजे यहां तक सभी को clear है जरा जल्दी से जवाब दिजे यहां तक सबको सबज में आ गया very good अच्छा अब देखे पर्मूटेशन तो हो गया खत्म पर्मूटेशन की बात तो होगे खत्म दोस्तों अब हम बात करते हैं NPR के formula की देखे formula तो हमें पता होना चाहिए न हाला कि हमने पूरे पर्मूटेशन के अंदर कहीं भी NPR के formula का use ही नहीं किया लेकिन हमें formula पता होना चाहिए अब जड़ा ध्यान दिजेगा अगर मैं कहूँ N things में से आपको क्या करना है are things को arrange करना है N things में से आपको क्या करना है are things को arrange करना है तो number of arrangement number of arrangement is equals to क्या होगा NPR इससे ऐसे भी लिख सकते NPR को P N, R P N, R का मतलब NPR से ही होता है NPR that is equals to N factorial divided by N minus R का factorial here N is always greater than equals to R सिदी सिदी बात है पांच में से आप 2 चीजों को arrange कर सकते हो पांच में से आप 3 चीजों को arrange कर सकते हो पांच में से आप 4 चीजों को arrange कर सकते हो पांच में से आप 5 चीजों को arrange कर सकते हो लेकिन 5 चीजों में से 6 चीजों को कैसे arrange किया जा सकता है not possible है तो n की value हमेशा r से बड़ी होगी अच्छा अब जैसे अगर मैं कहूं 10p3 इसका मतलब 10 में से 3 चीजों को arrange करने के तरीक पूछ रहा है अब इसमें आपको कोई formula लगाने की जरूत नहीं है कोई भी formula लगाने की जरूत नहीं है आप क्या करेंगे 10 को पीछे 3 बार लिख दीजे 10 into 9 into 8 खानी खत्म 10 को p का मतलब पीछे 3 बार 10 into 9 into 8 आंसर खत्म बास सबज में आई या नहीं है अच्छा जैसे अगर मैं कहीं लिख दू 11p2 तो इसका मतलब क्या हुआ 11 में से 2 को arrange करने के तरीके पूछ था है तो अब इसको solve कैसे करना है कोई formula लगाने की जरूत नहीं है 11 को p का मतलब पीछे 2 बार लिख दीजे 11 into 10 11 को p का मतलब पीछे 2 बार लिख दीजे 11 into 10 अच्छा जैसे अगर मैं कहूँ आपसे 17p4 बताइए कितना होगा 17p4 बताइए कितना होगा 17p4 बताइए कितना होगा 17p4 बताइए जल्दी से बताइए जल्दी से 17p4 बताइए कितना होगा तो यह हो जाएगा 17 इंटू 16 इंटू 15 इंटू 14 आंसर कदम, 17 इंटू 16 इंटू 15 इंटू 14 आंसर कदम, अच्छा, बिल्कुत से में में, अगर मैं आपसे कहूँ, N P 4 बताईए कितना होगा, जल्दी से बताईए जल्दी से, तो N को P का मतलब पीछे 4 बाल लिख दीजे, तो N फिर एक कम कर रहे थे न, एक करके कम कर रहे थे न, फिर एक कम N-1, फिर एक कम N-2, फिर एक कम N-3, हो गए 4, 1, 2, 3, 4, आंसर कदम, N, N-1, N-2, N-3, N-1, N-2, N-3, यहां तक सभी को क्लियर है, जल्दी से बताईए, यहां तक सभी को क्लियर है, मैं फिर पूछ रहा हूँ, जल्दी से बताईए, यहां तक सभी को क्लियर है, यहां तक किसी का कोई भी डाउट हो तो वो पूछ सकता है अच्छा, अगर मैं आप से कहूँ पहला NP1 बताओ, जरा बताओ, जरा बताओ, क्या आएगा NP1 बताओ, जरा जल्दी से बताओ, NP1 की वेल्यू कितनी होगी जल्दी से बताई एन पी वन की विल्यू कितनी होगी वेरी गुड एन एन को पीछे एक बार का मतलब एन दूसरा अगर मैं कहूं एन पी एन मैंने जिसे मैंने लिख दिया 5P5 जल्द बताई कितना होगा 5P5 बताई सबसे पहले इसको छोड़ दीजा नपेन को 5P5 का मतलब 5 को पी का मतलब पीशे पांच बार तो 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1 माने कितना आएगा 5 फेक्टोरियल कितना आएगा 5 फेक्टोरियल भई 5 पी 5 का मतलब क्या हो गया 5 को पी का मतलब पीशे 5 बार तो 5 factorial हो गया, अगर मैं 6P6 पूछू कितना आएगा, अगर मैं आपसे 7P7 पूछू कितना आएगा, 7 factorial, 8P8 पूछू कितना आएगा, 8 factorial, तो N P N की value कितनी होगी? N factorial N P N की value कितनी होगी? N factorial यहां तक बास सवज में आई है या नही है? यहां तक बास सवज में आई है या नही है? ठीक, very good अच्छा तीसरी बात अगर मैं आपसे पूछू N P 0 बताओ तो जैसे मैं अगर यहां पर एक example के तौर पर ले लिता हूँ अगर मैं आपसे को हूँ 7 P 0 बताओ तो 7 P 0 क्या होगा? 7 को P का मतलब पीछे 0 बार लिखो मतलब मत लिखो, तो 1 तो लिखेंगे चाहाँ आप इसे formula में लगा देखें देख लीजे कि भाई N P R का formula क्या होता दा? यह होता दा N factorial upon N minus R का factorial तो जड़ा देखें 7 factorial upon 7 minus 0 का factorial तो सेम आगया कटके क्या आएगा? 1 ही तो आएगा तो N P 0 की value कितनी आएगी? 1 आएगी N P N की value कितनी आएगी? N factorial आएगी N P 1 की value कितनी आएगी? N आएगी यहाँ तक सबको सबज में आगया अच्छा 0 factorial की value मैंने आपको पहले भी बताया था कितना आता है? हमेशा 1 आता है 0 factorial की value हमेशा कितनी आती है? 1 आती है यहाँ तक सबको सबज में आगये बिटा जी यहां तक किसी का कोई भी डाउट हो तो वो पूछ सकता है अच्छा जैसे अगर मैं आपसे एक बात और पूछू जैसे मैं कहूँ 2N प्लस 1 P2 बताओ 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 जल्दी से बताईए 2 बताईए क्या होगा जल्दी से बताईए 2N प्लस 1 P2 माने 2N प्लस 1 को P का मतलब पीछे दो बाल लिख दीजे तो एक बार तो 2N प्लस 1 फिर एक कम करेंगे तो कितना आएगा 2N आंसर खताब आपको इसमें कोई फॉर्मला लगाने की जरूवत नहीं है दोस्तों आपको इसक सबी को क्लियर है किसी का कोई भी डाउट हो तो वो पूछ सकता है बिड़ा जी यहां तक सबी को क्लियर है मैं फिर पूछ रहा हूँ बिड़ा जी किसी का कोई भी डाउट हो तो वो पूछ सकता है बस पर्मोटेशन होगा है खतम पर्मोटेशन हो चुका है खतम दोस्तों अब रह गई combination की बात, अब आप permutation की question को करने के लिए बिलकुल free है, किसी भी book से करिए, किसी भी module से करिए, कहीं से भी question करिए, आपके सारे questions हो जाएंगे, मैंने आपको maximum सारी possibility class के अंदर cover करा दी है, जो जो possibility बन सकती थी, वो सारी possibility मैं आपको class के अंदर cover करा चुका हूँ ठीक है न, तो अब आप लोग questions को अराम से try कर सकते हैं, next class में हम लोग combination शुरू करेंगे, और कोशिश करेंगे कि combination को हम खतम कर दे, ठीक है न, तो next class में हमारा combination का जो topic है, वो खतम करने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे, देखें, मैं बिलकुल जल्दबाजी नहीं चाह ता, मैं आपको जो भी topic पढ़ाऊंगा, वो ऐसा पढ़ाऊंगा, ताकि आपका वो paper में कोई भी question आए उस topic से related, आप आसानी से कर सके, उसमें आपको घबरानी की कोहीं से कहीं तक कोई जरूवत ना पड़े, ठीक है न, तो next class में हम लोग दोस्तों, combination के topic को start करेंगे, और अगर आपका combination को topic सही से हो गया, तो probability आपका 70% खतम हो जाएगा, probability आपका 70% खतम हो जाएगा, combination छोटा है, permutation लंबा है, बास सबज में आगे से, यहाँ तक सभी को clear है, चले, आज के लिए दोस्तों, उमीद करता हूँ कि आपकी class बहुत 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 अच्छी रही होग और आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, permutation के अंदर, बाकी हम लोग next class में combination के उपर discussion करेंगे, तो आप सभी से request करूँगा, please next class में कोई भी बच्चा late मत होईएगा, और अपनी class को punctual way पे start करिएगा, क्योंकि combination का basic अगर आपने खराब कर लिया, तो पूरा का पूर झाल